तमस्कार मैलीजा आप देख रहे हैं सबरंग समाचार अभी जैसा कि हम पुराबादी इस टेडियम में फुटबॉल ग्राउन में मौझूद है और आप देख पा रहे हैं वीज्वल के माध्यम से 2400 जिले से यहां लोग आए हुए है जो हजारों की संख्या में भीड है यह मौझूद अब मैं वीज्वल के माध्यम से दिखाना चाहूंगी कि जो पुरानी पैंशन योजना को लागू करने के लिए यहां पे लोग इसके समर्थन में उतरे हैं और जो नई पैंशन योजना है उसके विरोध में वो कह रहे हैं कि हमें पुरानी पैंशन योजना ही म पैंशन योजना से रिलेटिफ यह पुरानी पैंशन बहाली जो राष्ट्यान दोलने नमों पर सुत्रा हमारा राश्ट्य सरकार संगठ है जिसके आदेने विजय कुमार बंद हमारे अध्यक्ष हैं विकत कई सालों से सभी कर्मचारियों को जो भीविन सरकारों द्वारा क प्रानी पैंशन बंद करके नई पैंशन इसकीम जो कि नो पैंशन इसकीम है जो कि शेर मार्केट पर आधारित है और ऐसे समय में जब आदवी 30 साल 35 सरकार की शेवा करता है जब सारी रूप से अक्षम हो जाता है उसको जो है असाय होकर सरकारों ने छोड़ दिया उस लड अगर नई पैंशन योजन से क्या कुछ इसमें खराब है यह भी बताएं नई पैंशन इसकीम के बारे में मैं इतना बता दूँ यदि यह अच्छी होती तो हमारे मानी निये विदायक मानी ने सांसद लोग स्वेम इसको ले लेते परानी पैंशन क्यों अपने पार रखते आज हमारे कोई मानी ने विदायक मानी 700 गंशन आ जो oda स्वेम इसको पैंसद ने रहे होएं और इसकी लड़ाई को देरे देरे जीत रहे है और प्रणीती कि अगे बढ़ रहे है और शीरादी सीर हिमाचल गुजरात और उतरगाड में पुरानी पैंसनबहाल हो तो जारखन में जब इतने सारे लोग आए हैं इस पेंशन योजना की समर्धन पे क्या कुछ कहेंगे उन लोगों के लिए ये सब कर्मचारियों की एकता का परिणाम है जारखन की जो हमारे विकरान सिंग जी है परदेश सत्यक जी जिन्नों ने जिस खुवी से यहां पर लड जाना आगया है यदि आज चुप रहा तो भविश्य उसका खत्रे में जाएगा और इसलिए आज पुरानी पेंशन भाली की हुजूम को आप जनसेला को जारखन के बिर्सा मुंडा की धरती पर यहां पर लोगों को देख सकते हैं जैसे कि आपने सुना के इनका क्या कुछ होगा यह जारखन का एक परिचय जारखन की संस्कृति का परिचय दिया जाएगा चत्राजिला की लोग भी हमारे साथ मौजूद है वो भी बताना चाहते हैं कि पेंशन योजना से वो किस प्रकार खुश होने वाले हैं क्या कुछ कहेंगे इस पैंशन योजना में हम लोग करने चाहें कि पुराणी पैंशन है वो हमें मिलनी चाहिए अनप्य जो हमारे हख में नहीं है वोड़ा पे की लाटी मुझे चाहिए और हमें आसवा करो सेवा करने बाद मुझे वो लाइब में सिकूर्टी ना मिले कि कि इतनी मिलेगी कैसे जिनके जियेंगे उनक पुरानी पेंशन योजना अगर बहुत होती है तो हमें उससे बहुत खोशी मिलेगी हम सरकार के सदा आभारी रहेंगे हेमन सोरेन के सदा आभारी रहेंगे और इतने लोगों का हुजूम जो पुरे स्टेडियम में मैं वीजवल के माध्यम से दिखाना चाहूंगे कि अभी लोग आ रहे हैं और जो उत्सा है उनके अंदर उत्सा पारम पर एक निर्थ्य की भी तैयारी हो चुकी है जो जारकंट के संस्क्रिती को दर्शाएगा और जो और अथिती यहां पे मुख्य अथिती के रूप में मुख्य मंद्री हेमन सोरेन कुछ देर में बधारने वाले है और उनके द्वारा इस पेंशन योजना की जाएगी जैसे कि अब देख पा रहे हैं कि अभी हमारे साथ मौजूद है कि इनका क्या कुछ कहना है जो पूरानी पेंशन योजना है उसे लगाए जा रहा है कि आज लागू कर दिया जाएगा इसमें क्या कुछ है देखे ऐसा है कि हमारे गोशना पत्र में कहा गया था और हमें पूरी उमीद है कि मुख्यमंत्र जी निराश नहीं करेंगे इतनी उमीद के साथ सारे लोग यहां आए हैं तो मुझे लगता निश्चित रूप से वो उमीदों पर खरा उतरेंगे और देखे आप ही लोगों के बदरत यह राजी चल रहा है आप लोग जीवन भर मेहनत करते हैं तब जाकर सब कुछ और विशेश रूप से कोरोना के समय में जिस तरह से सरकारी कर्मियों ने जो सेवा की वो प्राइवेट में नहीं देखा गया तो मुझे लगता है कि उनके साथ नियाए होना चाहिए और वो ब्यवस्ता लागू होनी चाहिए जो 24 जिले से यहां लोग आए हैं उन्हें क्या संदेश देना चाहेंगे आजाए मैं यहीं संदेश देना चाहूंगी कि मैं भी मुझे मंत्री जिसे यहीं अनुरोद करूंगी कि आपकी उमीदे पूरी हो और यहां पे जिस प्रक मुझे मंत्री जी हमेशा से पूरे देश में मिसाल के रुपे का दिखे हैं आपको पता होगा कि कोरोना के समय में मजदूरों को हवाई जहाद से पहली बार मानी मुझे मंत्री जी लाए थे ले लड़्दाव से उसके बाद जो रेलवे से भी काफी मजदूरों को घर इस आणोलन से जुड़े हुए सच्चिव हमारे साथ मौजूद है राष्टी छाथ सच्चिव है जो आए हुए है था जानेगे कि इनका योजनाओं पर क्या कुछ कहना है यह जो पुरानी पेंशन योजना है इस पे क्या कहें गाए पुरानी पेंशन जो है यह बुड़ा इस फैमिली विल सफर सो आज पर दी सुप्रीम कोड जेजमेंट देहाव टो इंप्लिमेंट इवल्ड पेंशन स्की पुरानी पेंशन बहाली करना ही चाहिए पर जो नई पेंशन योजना थी उस पे क्या कुछ कमिया है मैं भी यह जाना चाहिए वो नो पेंशन स्कीम है अ लाउत सो हजार से क्या उसका घर चेलेगा अ ज़रूरी आपमान रहे कि पुरानी पेंशन नहीं नहीं होके रहेगी अब देखने वाली बात है कि शामपुर जब मुख्र मंत्री यह पे आएगे तो उनके द्वारा क्या मिरने लिया जाएगा क्या वो खुद इसी मंच से मौराबादी फुटबाल स्टेडियम से इसी मंच के द्वारा पुरानी पैंशन योजना की यो महाल होने की सूचना देखे हमारे साथ मौजूद है विरेकुमार बंधुजी इस पैंशन की लड़ाई में उन्होंने भी कई योगनाती है आपको बता दे कि यह लखनों से आये हैं साब और इनसे अब हम जानेंगे कि जो पैंशन योजना आखिर पुरारी पैंशन योजना को जो लागो करने की मांग इनकी क्यों रही है वोजना की मांग इतनी लंबी चली आपकी लड़ाई बहुत लंबी चली क्या कुछ गएंगे उसमें नहीं लड़ाई तो बिल्कुल लंबी चली नो डाउट इसमें है आप पिछले साथार सार से लगातार हम सब लड़ रहे हैं और अच्छी बाते हैं कि इस लड़ाई में हम सपलता की तरफ बढ़ रहे हैं रास्तान और पुरानी पैंशन योजना दुबारा बहाल हो पाईगी पूरी उम्मीद है उम्मीद है अगर यह नहीं हुआ तो आके क्या करेंगे अब आके हम तो संगर्स कर रहे हैं संगर्स बढ़ेगा और अब इसमें यह बताएं कि जो योजना सरकार की तरफ से नहीं पैंशन योजन पुरानी पैंशन योजना हमें तो वही चाहिए और उसी से हमें फाइदा होगा और अब आज कुछ एदिहासिक फैसले लिए जा सकते हैं इस मंच के द्वारा मुख्यमंतरी खोताएंगे और उनके द्वारा हो सकता है कुछ बड़े निर्णे ले लिए जाए इसका मानना है और इनका जिस तरीके से इन्होंने बताया तो हो सकता है कि आज वो अधियासिक दिन आही गया है कि मुख्यमंतरी पुरानी पैंशन योजना को ही लागू करेंगे और आप सब लोगों का पुरानी पैंसल बहाली की बात है आप लोग चुकि करमचारी हैं बहुत सारी गतिविद्यों को आप नजरों आपके नजरों से गुजर रहा है मैं उस पर बोलना नहीं चाहूंगा लेकिन मैं आप लोग को अस्वस्त कर देता हूं और मेरा यह प्रयास है और इस सब्द के साथ मैं अपनी बातों को समाथ करने की कोशिस करूंगा चुकि कुछ कारी क्रम और भी हमारा है व्यस्ता थोड़ा सा भी समय चुकि कम है और मंजिल थोड़ा लंबा हो गया कुरोना ने थोड़ा हमारा समय खा लिया तो हम लोग गति देनी की प्रयास में ह तो उसमें आप लोग की भी सहयोग अपिक्षित रहेगी जो सरकार की योजनाए हैं जो धरातल पर है वहां हर जरुत बंदों तक कैसे पहुंचे इसका एक इमांदार प्रयास हम आप लोगों से अपिक्षा करेंगे और आप लोग की पुरानी पैंसन के लिए मैं कोशिस कर रहा हूं कि 15 अगस्त तक यह हम आपके लोगों तक यह उफार के रूप में दें हैं और लगबाद अभी अंतिम चरण पर ही चीजे हैं हम चुकिए यहां बेबस्था बे भी बहुत दिमक है बेबस्था के अंदर भी बहुत दिमक है बचते बचाते चीजों को आपके लिए हमेशा जो आप लोगों की मांग है इस समस्या का समधान करने के लिए बलकि आप ही लोग है उस समस्या का समधान करेंगे और पुखता होने का बाद उस पर मोहर लगाकर 15 अगस तक हमारी प्रयास है कि आपको ये सोगात के रूप में हम मंचों से सुनाए तब मुझे बहुत खुशी होगी आज तो आप लोग आ गए इस आसा उमीद के साथ लेकिन मैं प्रयास में था कि हो लेकिन थोड़ा सा मुझे लगा कि इतने सारे समस्याओं के बीच में इसको इस बार नहीं गोसित किया गया लेकिन मैं चाहूंगा कि मैं अगली बार जब अभी मंच पर आओं तो कागत के साथ आप लोग के समझ मैं मंच पर उसको दिखा सकूँ तो साथियों यहां पर सबसे पहले तो अलग-अलग राज से आए यहां तिलंगना से भी आए हैं और तिलंगना के लोगों का भी बहुत हमारे परती अभार रहता है मैं आपको बता दो आदनिय गुरुजी ने इस राज को अलग किया है इससे कोई इनकार नहीं कर सकता लेकिन मैं आपको यह भी बता दू तिलंगना राज को अलग करने में भी आदनिय अदिसों गुरुजी के एक आम भूमिका रही है जिसके वज़े से वो राज आजस्तित्र में आया है तो आज वहाँ के लोग भी उनको काफी आवार करते हैं आज वहाँ के भी सदस्याय हैं मैं इनका भी जारकर में बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ हजारों की संख्या में इस स्टेडियम में भीड मौजूद है ये लोग वो की मांग है कि पुरानी पैंशन योजना आनी ही चाहिए इससे लोगों को फाइदा होगा अब देखना ये है कि क्या इतने बड़े जन सहलाब के बाद क्या सरकार इस योजना पे कार करती है क्या इन दोगों की जो उम्मीद लगी हुए सरकार से जो इनकी मांग है सरकार से वो पूरी होगी क्या पूराने पैंशन योजना जो 2004 में बंद कर दे गई थी वो तुम्हारा लागू होती है या नहीं कैमरा परसंद दीपक के साथ लीजा सबरग समझा